नमस्कार मित्रों, हम बात करेंगे प्राकृति के ऊपर। जी हाँ दोस्तों, प्राकृति का मुद्दा एक ऐसा मुद्दा है जो दोस्तों सभी लोगों ने उठाया समय समय पर, लेकिन इसके ऊपर सही से कभी भी अमल नहीं किया गया। जी हाँ दोस्तों, आपने देखा होगा कि हमारी प्रकृति कितनी सुंदर है और प्रकृति में रहने वाले जीव कितने सुंदर हैं। मित्रों, आपने देखा होगा और तथा सुना होगा और पढ़ा होगा कि दोस्तों हमारे इस पर्यावरण तथा प्रकृति का संतुलन बनाए रखने में जित जितने भी जीव हैं, चाहे पक्षी हो, चाहे पशु हो या फिर मनुष्य हो, सभी का जीवन हमारे पर्यावरण को संतुलन बनाए रखने में बहुत बड़ी भूमिका निभाता है। किंतु यहाँ दोस्तों जो इंसान है वह इतना स्वार्थी हो चुका है कि अपने स्वार्थ के लिए जंगल काटता जा रहा है और जो जंगल की खूबसूरती है, जो प्रकृति की खूबसूरती है, उसको नष्ट करने के लिए तुला हुआ है। जी हाँ दोस्तों दोस्तों हमारा पर्यावरण एक ऐसा तथा एक ऐसा विचित्र रूप है जिसको हर कोई समझने में नाकाम रहा है। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि हमारा जो पर्यावरण है दोस्तों, हमारे जीवन से जुड़ी एक ऐसी कड़ी है जिसके बिना इंसान का ज़िंदा रहना संभव है। इंसान ही नहीं, चाहे कोई सा भी जीव हो, उसका बिना प्रकृति के साथ के जीवन उसका दूभर है। तो दोस्तों, हमारी जो यह प्रकृति है, यह हमारा पर्यावरण है, जो हमारे जंगल है, जो हमारे वन है, जो हमारी प्राकृतिक संपदा है, इसकी देखभाल, इसका संरक्षण हम मनुष्यों का परम कर्तव्य है। दोस्तों, जंगल में रहने वाले जीव तथा वन हमारा परम कर्तव्य है कि दोस्तों हमें इनकी रक्षा करनी चाहिए। साथ ही साथ दोस्तों हमें अपने जंगलों को, पर्यावरण को तथा प्रकृति के महत्व को अपने जीवन में समझना चाहिए। दोस्तों, आपने देखा होगा कि बड़े तेज़ी के साथ आजकल जंगल कट रहे हैं और जो आजकल का जो आधुनिक युग है वह स्वार्थ में और अपने अहम में इतना चूर है कि उसे प्रकृति का कोई भी ख्याल नहीं है। दोस्तों, वैसे तो हमारे देश में आए दिन कई नेता दावे करते हैं कि प्रकृति के लिए हमने ये किया वो किया, लेकिन दिखता कुछ नहीं है। दोस्तों, यदि हमारे पृथ्वी पर, चाहे पृथ्वी का कोई सा भी भूभाग हो, चाहे कोई सा भी देश हो, जहाँ पर भी पेड़ पौधे कम होंगे, जंगल में रहने वाले जीव कम होंगे, तो दोस्तों हमारे प्रकृति का संतुलन बिगड़ेगा, जिसके कारण हमें प्राकृतिक संपदाओं तथा अनेक चीज़ों का सामना करना पड़ेगा। सीधा सा अर्थ है दोस्तों कि हमें प्राकृतिक प्रकोपों का तथा प्रकृति के गुस्से का भार उठाना पड़ेगा यदि हम अब भी नहीं सुधरे तो। मित्रों, प्रकृति हमारे जीवन की वह कड़ी है जो हमें जीवन देती है, जो जीवनदायिनी है। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हमें पेड़ पौधों से शुद्ध वायु मिलती है तथा तथा हमारे शरीर को स्वस्थ तथा तरोताज़ा रखती है। साथ ही साथ दोस्तों, हमें जंगलों से फल, फ्रूट तथा सब्जियाँ तथा दिव्य जड़ी बूटियाँ तथा कई प्रकार के पौधे, कई प्रकार के फल, सब्जियाँ, जंगली फल, यानी कि दोस्तों हमें प्रकृति सब कुछ देती है, लेकिन हमने प्रकृति को आज तक दिया क्या? यह दोस्तों बहुत बड़ी बात है, क्योंकि आजकल कोई भी प्रकृति के बारे में बात करने को तैयार नहीं है। जी हाँ दोस्तों, सभी लोग अपने अपने स्वार्थ में लगे पड़े हैं, जंगलों को काट रहे हैं, जो आसपास पेड़ बचे हैं कुछ उनको भी काट रहे हैं, जिसके कारण दोस्तों हमारे पर्यावरण का, हमारे प्रकृति का संतुलन खराब हो रहा है। और जो जंगल में जीव है वह कहाँ जाए? यदि जंगल काटे जाएंगे तो जो जंगल में रहने वाले जीव हैं, जो जानवर हैं, वह तो बेचारे शहरों की तरफ ही भागेंगे, क्योंकि उनके पास तो कोई आश्रय ही नहीं है और जो आश्रय है वह मनुष्य छीनता जा रहा है जंगल काट करके, जिसको दोस्तों हमें बड़ी गंभीरता के साथ सोचना होगा और समझना होगा और अपने प्रकृति को सुंदर तथा दिव्य बनाने के लिए हमें प्रयत्न करना पड़ेगा। दोस्तों, वैसे तो मनुष्य एक ऐसा स्वार्थी प्राणी है जो अपने लोभ में दोस्तों वह जंगल तथा जंगल में रहने वाले जीवों की तस्करी करता है और और जो प्रकृति की सुंदरता है उसको ख़राब करता है। इसलिए हमें प्रकृति को बचाना है दोस्तों, और हम ही सबको सोचना।